वीडियो डिस्क्लेमर इस वीडियो इस ओनली फॉर एंटर्टेन्मेंट परपर्स तो प्लीज डॉन्ट टेक सेरियसली लो गैज मेरा नाम है मानव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल आर्सी मैस अपने गैज आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक कमाल के अगर आपको यह मैस अपने पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और सेयर जरूर कर दीजेगा और चैनल के नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा थैंक्यू तो गाइस आगे की बात हम वीडियो खतम होने के बात करते हैं तो चलिए इस कमाल के मैस अप चैनल की बीडियो की शुरुआत करते हैं होप यू इस्व प्लाइं स्पेस टूरिजम बाइच अगर आपको अंत्रिक जाना है और वापिस भी आना है पूरी पेमिंट कीजेगा ठीक है ऐसा नहीं पर तांग दिया आपको चांज के पास ऐसा नहीं होना की है पूरी पेमें तो आप जयेंगे और आयेंगे भी एर И्ख टूरूज प्लाइब हैप दिचलन दूरिजम फए साथ्पूरपट रिदियमोग लिग पर अंपेंड आपको पास टॉरी पास टूरिजम शेहीं स्थे सीघेटियने। कि अब गोडन शौकर एक बड़ी संड़ाता बड़ी दोऊ मैं इसे अब देके topics szybinaism है जान आटा हैं किyncंड़ भाइयों तो इन्डि़ कोश तूरिज्म की डिपए के बंड़ा गुंगे अब 2033 या अब 03 इंडिया कोई Gitar जोब हमारी तरफ से और हमारे द्यूवर्स की तरफ से आपको चलूट है दूसरी खबर जो है यह दोस्तों वो यह है की पुश्ट बाइस सर्विसेज यह भी बहुत जबर्दस ख़बर है तोड़ आप जहां तक भारत भारत से तो टच्वूड एर तो बूड का है तच्वू अरब का इंडिया एक्स्पोर्ट करेगा जी कहारा है पावार्वार्वर्ड बै इंडिया एक्सपोर्ट in बचौर्स 11 मोंस अफिवार वर्वेध अल्रीक्रों 2031 हृं ऐए रॉइल प्डू यानि की पहले 11 मंथ अफिवार्द सेनाच्वार्वल ऑपर कर गया है टचिं 702.88 कि एक्सपोर्ट सेकर्टरी तुनील बगवाल जी ने यह बोला है यह कितनी बड़ी बाद रीकेना साथ सो अरब का एन्वल एक्सपोर्ट 750 बिलियन डॉलर्स अनुल एक्सपोर्ट ये कुछी साल में है कुछी साल में ये जो पूरा ये मोधी जी ने कर रखा है ना आत्मिरवर भार आरत और ये वो सुपर हाइवेज बन रहे हैं और ऐसा बन रहा है पूरा एक गड़करी जी भी 24 गंटे लगे रहे हैं चावी दे के सबको दोस्तों इतनी बड़ी चीज है इतनी बड़ी चीज है मैं बता रहा हूं इस नॉट और मैं कोई ऐसी बात नहीं कहा रहा है मुझे असा लगता है कि दो तीन साल के अंदर या चार साल के अंदर मैक्सिमम वी विल क्रॉस ट्रिलियन डॉलर्स वर्ट उफ एक्सपोर्स क्या हो रहा है कि इंटर्नल कंजम्चिन इंडिया का सॉलिड है इसलिए आप देखिए का करोना के बार जो करोना खतम हुआ तो पूरी दुनिया की कॉनिया में मार खाई चाइन ने भयानक पार खाई इंडिया को इंपक्त पड़ा नो डाउट इंडिया को इंपक्त पा लेकिन इंडिया वोज वन लार्ज एकॉनमी विच बांस बैक पटसे इंडिया बांस बैक करी क्यों बांस बैक करी इसलिए बांस बैक करी क्यों कि इंटर्नल कंजम्चिन इसमाया हमारा ठीक है अगर एक आपने महाइंद्रा ने गाड़ी बना ली थार थार में आप मुझे दुनिया का नहीं पता पूरे भारत का नहीं पता वह लेकिन यहां उत्र पुदेश में एंस्यार डेली में और बहुत इसका एक यार लड़के कहते हैं मुझे मुझे फोन आता है ना हर दूसरे हफसे गौ कि अगर आप कोई गाड़ी जाएं ना खरीदमे के लिए अपको इमेरेटल नहीं मिलेगे क्योंकि इपनी डिमांड है उसकी लाइन लगी है महनों की वेटिंग है तो इसलिए इंडिया की कॉनली जो है वो बांस बैक करगे अब मैं आपको बताता हूं इसमें चीज क्या है जो चावी क्या है तो चीज आप बना रहे हैं तो तो आप यह देखेगा एक खरब वन ट्रिलियन डॉलर इस नॉट बिग डिल पर इंडिया मैं आपको पांक साल कह रहा हूं होना हो उससे जल्दी हो जाए बट चार-पांक साल में तो कहीं नहीं गया है तो अचीवबिल है कि अफगानिस्तान की खबर है कि तालिबान रिच जाओ टो एंडिया एंबसी ट्रेन अफगान डिप्लोमाट्स इन काबूल अचा यह भी वह भबा फो डे ट्रेनिंग प्रोग्राम औफ अफगान फॉरंग मिनिस्ट्री ओफिशिल्स इन काबूल बिगिनिंग त्यूजड अचा भारस में अच्छा करा पहले वो तालिबान कहरेती कि हमें आर्मी से बोलोके में ट्रेनिंग दिने है इंडियन आर्मी से तो उसका दो पता नहीं क्या हुआ क्योंकि अफगान कैड़ेट्स आर्टे ट्रेन करने के लिए लिए अफगान नैशनल आर्मी ती इस अच्छी फॉरंड मिलिस्तर नहीं कुछ है यह वहां पर मज़े याद नहीं है ही ट्रेंड इन आर्मी अच्छी एंडियन आर्मी यह जो बहुत पहले तो उस तरीके से तहां कुछ क्योंकि यह यह जब ट्रें करा था तो सब्सक्राइब आर्मी तो यह ए अच्छी एव सप पिन्टास्टिक गइस, हाडी सोजय करें अब इंडिया थे हम आपके डिप्लोमै्ट्स को परिंग करेंगा अब तालेबान को यह सिकाएंगे इस तरीके से इसमेरा बात blaming कि इंड्या तालेबान को ट्रेंड कर रहा है बात यह कि तालेबान भारत को चुना तालेबान है नह उसको इग्णोर करा क्योंकि उनको पता है कि पाकिस्तान की फॉरेंज मिनिस्ट्री क्या सिखाएगी पाकिस्तान की फॉरेंज मिनिस्ट्री आप खुद सोचिए मैं आप से पूछ रहा हूं पाकिस्तानी बाई हो मैंनो जो पाकिस्तान की F 초инistriuit 아फगान को क्या अफगानी बोलते हैं वह कौछ यह हम तो भीक नहीं मांगती हम मैंनत करती हम बीक नहीं मांगती और तुम रीक बंगती तुम हमें क्या सिखाती यह वाध होगो अब पठान ने बोल दिया कि हम तो भीक मंगते नहीं हम पेट से पत्थर बांद के यह अफगानों का है मामदा में आपको बता है अफगान जो है वो भुका सो जाएगा वो हाथ नहीं पहला था ठीक है लोरी सिर्वाद पहलाते हैं लोरीों को काम करने मौत आती है ठीक है तो बेसिक बात यह है कि उन्होंने पाकिस्तान को एगनोर करा एंड नोबडी टेक्स पाकिस्तान सीरिस्ली अनी लोंगर तो यहां पे इंडियन वो डिपलोमसी सिकाएंगे और दूसरी बड़ी अचंबे की बात यह है कि अफगान अंडर तालेबान का बड़ा एक रिस्ट्रि अफजिक बड़ी अवार के लिए बड़ी अडियन घर तो एंडियन डिपलोमाट के अंदर चे अच्चिछ एप्ड़गे उसके उनको ट्रेंगे यह को एन को डिपलोमसी को बास कैसे करनी आपको इंडिकर अप स्टेटमेंट कैसे देना है अपको उथना बैठना कैसे है छ आपको दूत्रे लोगों के साथ डील कैसे करना है आप जब जाते हैं और आपको एक अच्छा इमिज अफगानिस्तान का और तालिबान का किस तरीके से देना है दुनिया को व में उनली जाईगानिस्तान को जफे ऊड़ानिस्तान करा ते आपको और यह जाऊंडी में उंख ऑफ्ट ज्हांकि भुरूरूर को वश्टान है करें लोग अफ्אम करने अपना तौनियाके लिडाइगा अबफाद रखेंगे लिचे झोहम अपनी इडशत रखेंगे लिकन तो वहाँ पे इनकी ट्रेनिंग होने वाली है यह दो चार दन पहले की खबर है लेकिन है मेरी नजर ते गुजरी नहीं तो अभी मुझे मैंने सोचा कि आपको इसके बारे में डिसक्स करूँ 14 मार्च से 17 मार्च ठीक है यानि कि यह ट्रेनिंग आज की तारिक में खतम हो जाएगी और इसके आगे भी ट्रेनिंग करी जाएगी आज नहीं I think today is the 16th यह ट्रेनिंग कल खतम हो जाएगी दोस्तों 17 को खतम हो जाएगी अब आते हैं पाकिस्तान पर है ना आप सबको इंतरब साफ ने बोला कि मेजर साथ यह इस रो इस पेस टूरिजम करेगा 6 करोड का और इंडिया का ट्रेड हो जाएगा एक खरब डॉलर 1 ट्रिलियन और यह सब अफगानिस्तान को यह सिखाएंगे डिप्लोम ऐसी यार मेज अत्सलनी डेश यह है पी-एम शैभाज यार यह क्या अधनी है यह कहता है कि पाकिस्तान ने jeśli टोड डॉज कर लिया अब पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा ठीक है अच्छी का अब बास Department अ क्या कोमेडी चल रही भाई उस ही का फॉरंड मे सटन कहता है पाकिस्तान इन आपने डिफॉल्ट अवोइड कर लिया आप एकोनॉमिकली स्टेवल होगा यह परधान मंतरी कह रहा है और उसी का विदेश मंतरी यह कह रहा है कि बस यहां पर तो गड़बर हो गई असली बात क्या है आपने वो गाना सोना वो अक्षो कुमार की फिल्म करता था था और चा germs चाहिए जान कि रज्या गुंडों में भुटों आए न एशी की साना का ना कि और पाकिस्तान फज्ची ये वात अब इनका प्रधानमंत्रि जूट बोले इनका परधान मंत्री बोले सब कुछ ठीक हो गया है लेकिन बिलावल भुटो अच्छा ये तो अलग-अलग पार्टी इसके हैं ना वो नून लीग का पाकिस्तान मुस्लिम लीग PMLN का है वो परधान मंत्री ये PPP का है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो बेसिकली क्या है कि ये एक दूसरे को काट रहे है सकता सिर्फ इनकी सकता की लड़ाई इसके इमरान कहां से नहीं है इनकी आपस में भी है वो कह रहा है कि हम बज़ गई ये कह रहा है रजल्या गुन्डों में खजग गई ठीक है भी या पात्यमई वे जलकी अच्छा जल्म-छलल्जाद जल्म-छलल्जाद वो ठा जिसने वो अमेरिका का पूरा वो अफगानिस्तान का मामला कर रहा था ओ झाffल्या इसमें ब्लोमाटर रा तो जल्म-छलल्जाद ने बोल दिया कि भई एक उसने डालोग माज गिया जलमे खालिलजाद कहता है कि पाकिस्तान फेस्स ट्रिपल क्राइशी प्लिटिकल एकनोमिक और सेकुरिटी डिस्पाइट ग्रेट पोटेंशल अब पता नहीं कौन सा पोटेंशल है ये तो जूटी बोला इसने अब एक बीची ट्रिफ इंट किरिए इस दिखे ट्रिफ ग्रेट इस सुट्राइब इस लिडिपल एक एस तरिट्टियों इस ताम फो प्रिया एक एसने ट्वीट कर लिया ये विखे ट्वीट The sequential cannibalizing of its leaders through jailing, execution, assassination, etc. is the wrong path Adding that arresting the PTI Chief Imran would only deepen the crisis परकिस्टान ने चोटा सा जवाब दिया कि Pakistan does not need lectures or unsolicited advice अच्छा कोई भी पाकिस्तान को अच्छी बात बताए ना ये लोग ego पे ले ले लेते हैं ठीक है इनको ना ego पे बड़ी जल्दी आ जाती है पाकिस्तानियों को कि तुमने हमें कैसे बोल दिया तो क्या हुआ अगर रजिया गुंड़ा मैं फट गई तो क्या हुआ तो क्या हुआ बोई पोजिशने भाई मैं जब साब बोलना है भाई इलेक्शन के इलावा हमारे पास कोई भी हल नहीं है वरना दुनिया में ट्रॉल करती रहेगी हम मागते रहेंगे और हमारा मजाग उड़ता रहेगा हर जगह पर हमारा मजाग बनेगा जहां देखो हमारे आपस के मुसल्मान मुल्क भी हमारा मजाग उड़ाते हैं अभी अफगानिस्तान जिसा मुल्क भी हमें सीरियस नहीं लेता वो भी इंडिया के पास चला गया है कि आप हमें यह सब करो ट्रेनिंग यह जो होता है पाकिस्तान मुसल्मान भाई यह कुछ नहीं भाई यहार अभी वो भी आगे की सोच रहे है अफगानस्तान वाले इंडिया तो इतना आगे निकल चुका है कि भाई इस प्रेस बिल्कुल त्री बिलियन का कारोबार कर रहे है हमारे जो मुल्क का वही हाल है जो जब तक इलेक्शन नहीं होगे हमारी कौम काम करने वाली है मानते हैं मेजर सब भी बोलता है कि पाकिस्तान में वो काबियत है हटा-कटा है लेकिन भीक मांग दें फिर भी वाजा कोई हमारे प्लेट फारम होता ना तो हमारे जो लीडर है करना हो ही कोई अच्छा था एलेक्शन आजाए उसके बार हमारी गाड़ी है न वो चलेगी आपको यह मैंसब रियक्शन का वीडियो का ऐसा लगा अपने फॉर्ट को नीचे वीडियो के कॉमेंट में जरूर बताएगा वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर लेगेगा तो थैंक्यू मिलते हैं नेक्ट वीडियो में एक शक्राइब तो थैंक्यू मिलते हैं नेक्ट वीडियो में